देखिए, जैसे कि आप सबको पता है कि जो मंडे को हमारा मिशन इंद्रधनुष जो इंटेंसिफाइड मिशन इंद्रधनुष है, वो लॉन्च होने जा रहा है हमारे डिस्ट्रिक्ट में, जो कि पूरे ऑल इंडिया में इसका कंपेन चल रहा है। तो आप सबको पता है कि ये सारा जो लॉन्च है, ये इसका UWIN पे होगा। तो ऑलरेडी आप सबने UWIN पे हेल्थ फैसिलिटी मैनेजर के माध्यम से आपने सेशन प्लान किए हैं। तो सेशन जो बने हैं वो वैक्सीनेटर आईडी पे सेशन स्टार्ट होंगे। सेशन कैसे स्टार्ट होंगे, जैसे मैं आपको बताता हूँ अभी। जैसे हेल्थ फैसिलिटी आप जैसे वैक्सीनेटर आईडी पे आपने प्री रजिस्ट्रेशन की है, तो जैसे ही आप साइट्स क्लिक करोगे, नीचे सेशन बनाएंगे जो भी आपके एडवांस में बने हैं, जो प्लानिंग आपकी है, तो आपने सेशन को क्लिक करना है और यहाँ पे ऑप्शन आएगा स्टार्ट सेशन का। जैसे आप कोविड में काम करते थे, सेम एज इट इज़ वैसे ही है। स्टार्ट सेशन आप करोगे, यस करोगे, सेशन हमारा स्टार्ट हो गया। इन केस अगर आप बाहर भी आ जाते हो तो सेशन आपका ऑन गोइंग पे रहेगा। लॉग आउट भी करते हो तब भी ऑन गोइंग रहेगा, जब तक आप सेशन को खुद से एंड नहीं करोगे। तो सेशन एंड आपने तभी करना जब आपका पूरा जो भी बेनिफिशरी इम्यूनाइज हुए हैं उनको पूरा रजिस्टर कर लोगे UWIN portal पे, फिर आपने सेशन को एंड करना है। उस तब तक आपने सेशन को एंड नहीं करना। तो इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है। कुछ भी एडिट, कुछ मॉडिफिकेशंस, अगर किसी बेनिफिशरी का नाम गलत है, कुछ है, वो ऑन साइट सेशन पे हो सकती हैं, बट सेशन एंड करने से पहले। तो अब देखिए, जैसे कि हमारे पास ऑप्शन है यहाँ पे, हमने जो प्री रजिस्ट्रेशन किए हैं बेनिफिशरीज़ को, तो उनको शेड्यूल में कैसे लाना है, वेरीफाई कैसे करना है, फिर वैक्सीनेट कैसे करना है, वो मैं आपको बता बताऊँगा। जैसे कि हमने कोई ऐसा बच्चा लेंगे जो ऑलरेडी आपने जो आइडेंटिफाई किए होंगे, जो हमारे शेड्यूल में रहेंगे। तो फ़िल्टर दिख रहा है आपको, जैसे फ़िल्टर में जैसे आप क्लिक करोगे, सर्च बाय मोबाइल नंबर करोगे, तो मोबाइल नंबर से आप जो भी नंबर होगा जिस बच्चे के गार्ड जो भी गार्डियन होंगे या मदर फादर जो भी, तो नंबर आप डालिए इसमें। जैसे आप अप्लाई करोगे तो बताएगा उस नंबर से कितने बेनिफिशरी हैं। तो आपको ड्रैग करना है, जैसे ये प्रिंस है, तो प्रिंस को अगर मैंने शेड्यूल में लाना है, काफ़ी सारे बच्चे होंगे, जो बच्चा आपके पास आएगा आपने उसको वेरीफाई करना है, देखना है कि हाँ प्रिंस प्रिंस है, प्रिंस को वैक्सीनेशन करनी है। तो यहाँ पे देखिए ये कर्सर मेरा दिख रहा होगा आपको। तो यहाँ पे हम छोटा सा राइट साइड, प्रिंस के राइट साइड ये जो कॉर्नर पे ऐड का ऑप्शन है, हमने इसको ऐड करना है। तो यहाँ पे हम ऐड करेंगे, जैसे हम ऐड करेंगे बेनिफिशरी एलोकेटेड टू सेशन, तो यहाँ पे आपको दिखेगा, ठीक है। तो अब आपने क्या करना है, प्रिंस जो है यहाँ पे सेंटर पे किसी भी मतलब पॉइंट पे आप क्लिक कर सकते हो। जैसे आप क्लिक करोगे तो मैंने आपको बताया था कि आधार के वाई सी नहीं करनी है, आपने मैनुअल के वेरिफिकेशन करनी है, क्योंकि आधार के वाई सी करोगे तो ओ टी पी जाएगा जो आधार रजिस्टर फ़ोन नंबर होगा उसको। तो मैनुअल वेरिफिकेशन हमने आधार इसके साथ ऑथेंटिकेट है नंबर, ऑनलाइन portal है ये, तो कंटिन्यू करेंगे। जो भी इस बच्चे की ईयर ऑफ बर्थ है उससे ये वेरीफाई होगा बेनिफिशरी। बट उससे पहले मैं आपको एक चीज़ ये बताना चाहता हूँ, जितने बच्चों को आपने प्री रजिस्टर किया है, अगर किसी ने भी उसके फादर का नाम वहाँ पे मेंशन नहीं किया, क्योंकि गार्डियन तो कोई भी हो सकता है ना, नंबर आपने डाला, एग्जिस्टिंग गार्डियन किसी को भी ले सकते हैं, ठीक है। तो आपने फादर नेम अगर नहीं डाला तो यहाँ पे फादर नेम ज़रूर मेंशन करिए। तो फ़िलहाल के लिए मैं कुछ भी डाल रहा हूँ, बट जो उसका आधार बेस जो उसका नाम होगा उसके फादर का, आप वही डालना, और जो ईयर ऑफ बर्थ होगी आधार कार्ड में उसी के साथ, उसी के मतलब हिसाब से ये उसको ऑथेंटिकेट करेगा, वेरीफाई करेगा। जैसे बच्चा 2022 का है, अगर आप यहाँ पे गलत डालोगे तो कभी भी वेरीफाई नहीं करेगा। तो देखिए जैसे मैंने डाली मेंबर वेरीफाई सक्सेसफुली, ये हो गया। तो अब इसको मैं कंटिन्यू करूँगा। ये पूरा बताता है जिसकी कि 11 मंथ का है, 4 डेज़ का है, मेल है, मतलब ईयर कितने साल का बच्चा है, वो पूरा बताएगा। तो इस केस में देखिए हमने इस बच्चे को प्री रजिस्ट्रेशन किया था, 11 मंथ 4 डेज़ का है, 1 सितंबर 2022 का बच्चा है। प्रीवियस वैक्सीनेशन हमने इसको दे के रखी थी पहले से ही, बर्थ डोज और जो भी ओपीवी वगैरह 1 2 थर्ड भी दिए, ठीक है। क्योंकि 9 मंथ का बच्चा है तो थर्ड भी लगी है, हमने डेट मेंशन की है, पुराने वाले हमने टिक किए जैसे हमने आपको बताया था। तो आपने कब जब भी, भी वैक्सीन प्रीवियस हिस्ट्री वाला कोई बच्चा आएगा, प्रीवियस हिस्ट्री उसको आपने दे रखी है, तो कभी भी प्रीवियस हिस्ट्री में जाके उसको जो करंट वैक्सीन है वो प्रीवियस हिस्ट्री में जाके क्लिक नहीं करना। उससे क्या होगा, जैसे पीसीवी बूस्टर है वो डेट मांगेगा, तो जब भी आप कभी करंट वैक्सीन किसी को दोगे ना, जैसे आज बच्चा आया, प्रीवियस इसकी हमने ऑलरेडी प्री रजिस्ट्रेशन कर रखी थी, तो आपने क्या करना है, जैसे देखिए ओपीवी ये तो हमने दे रखी है, आईपीवी ये एलिजिबल है, 9 मंथ में जैसे आईपीवी लगेगी तो ये उसके लिए एलिजिबल है, तो आप इसको जैसे ही टिक करोगे कभी डेट नहीं मांगेगा करंट वैक्सीन में। अगर आप करंट वैक्सीन दे रहे हो, आप वहाँ पे अगर डेट का ऑप्शन आ रहा है, इट मीन्स आप करंट वैक्सीन वाले कॉलम पे नहीं हो, प्रीवियस वैक्सीन वाले पे हो, तो उसमें प्रॉब्लम ये आएगी, आप वैक्सीन तो यहाँ से भी दे सकते हो, डेट मांगेगा, आपको डेट डालनी पड़ेगी पीसीवी बूस्टर मीज़ल। इससे प्रॉब्लम ये आएगी, जैसे मैं डेट डाल के इसको सेव एंड कंटिन्यू करूँगा तो ये बच्चा क्या होगा, सेव एंड कंटिन्यू करके ना ये वेरीफाई तो हो जाएगा, क्योंकि उसके बाद ये वैक्सीनेट नहीं हो पाएगा, क्योंकि आपने इसको प्रीवियस हिस्ट्री दोबारा दे दी, अब इसको करंटली वैक्सीन लगाने के लिए आपके पास कोई ऑप्शन ही नहीं बचेगा। तो ये बच्चा कहाँ पे शो करेगा आपको, वेरीफाइड में। अब ये बच्चा वेरीफाई में होगा, जैसे मैं रिफ़्रेश करूँगा, क्योंकि मैंने मेंबर वेरीफाई किया था एज़ पर आधार, देखिए वेरीफाई में है। आपने अगर इसको प्रीवियस वैक्सीन दोबारा दे दी तो वो वेरीफाई तक ही रहेगा, क्योंकि हमने तो ऑन ऑन साइट सेशन पे इसको वैक्सीनेट करना है, तो वैक्सीनेट करने के लिए हमने इसको करंट वैक्सीन देनी है। तो इसका ख़ास ध्यान रखना है। जैसे मैं इसको क्लिक करूँगा, लोडिंग पेज आएगा, आपने रिफ़्रेश करना है। तो यहाँ पे देखिए करंट वैक्सीन में मैं जाऊँगा, मैं ये वाला केस भी आपको बताऊँगा प्रीवियस वाला, वो आपने नहीं करना। तो यहाँ पे PCV booster measles vitamin A, जैसे हम इसको क्लिक करेंगे, अब देखिए ओरल पोलियो बता रहा है, बट ये अगर मैं टिक करूँगा ये तो लग नहीं रही, ये सिस्टम उसको लेगा नहीं। और ये भी बताएगा कि एक चीज़ और इसमें न्यू आई है, अगर ये बच्चा बता रहा है कि किस विलेज का है, सपोज़ करो ये बच्चा माइग्रेंट पॉपुलेशन है, थोड़ी देर के लिए आपके पास आया है, शायद चला जाए कुछ दिनों के बाद, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसमें नया एक ऑप्शन रखा है, टैग टू सेशन साइट। ये बच्चा किसी विलेज की ड्यू लिस्ट में नहीं जाएगा, ये सिर्फ सेशन साइट की जो ड्यू लिस्ट होगी उसी में रहेगा। तो किसी आशा की ड्यू लिस्ट में नहीं मतलब जाएगा, तो ना ही आशा को ट्रैक करना पड़ेगा। तो ये टैग टू सेशन साइट कर दो आप इसको, अगर कोई बच्चा उस विलेज का नहीं है, उस एरिया का नहीं है या उस वार्ड का नहीं है, ठीक है। जैसे मैं इसको सेव एंड कंटिन्यू करूँगा, ये कह रहा है कि please set select vaccination do dose, क्योंकि ये वैक्सीन जो मैंने मेंशन की यहाँ पे ओरल पोलियो, ये तो इसमें से मैं किसी कोई भी इसको दे नहीं रहा, ऑलरेडी ये दे चुके हैं, तो यहाँ से मेरे को क्लिक को हटाना पड़ेगा। तो जैसे मैं हटाऊँगा तो ये सेव एंड कंटिन्यू करेगा, वैक्सीनेट मेंबर, ठीक है। अब ये बच्चा वैक्सीनेट हो चुका है, अगर आप देखना चाहोगे यहाँ से क्रॉस करोगे, अब वैक्सीनेटर वाले कॉलम पे जाएंगे तो ये बच्चा वैक्सीनेट हो चुका है। आप सर्टिफिकेट यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हो, ये छोटा सा एरो दिख रहा होगा। तो इस केस में आप एक और चीज़ कर सकते हो, अगर कोई वैक्सीन आपसे जैसे पीसीवी थी, अगर आपके पास फिज़िकली आपने उसको नहीं लगाई, बट आपसे करंट में आपको इस portal से लग लग चुकी है, तो आप सेशन एंड करने से पहले इसको अंडू कर सकते हो। जैसे ही ये एरो दिख रहा है लास्ट वाला, अंडू करोगे तो ये सारी की सारी वैक्सीन रिवर्स कर देगा और वेरीफाई में आ जाएगा ये बच्चा, फिर दोबारा से इसको आप वैक्सीन दे सकते हो। बट आप बड़े ध्यान से काम करो, कोई इतना इशू आएगा नहीं। और नेक्स्ट एक चीज़ और बताता हूँ मैं इसमें करके, जैसे कोई और बच्चा है, अब देखिए एक ही नंबर में ना तीन बच्चे हैं, तो उसका मैं बताता हूँ। अब नंबर तो एक है गार्डियन का, अब हो सकता है कि उस उस बच्चे के जो फादर हैं वो कोई और हैं, तो आप इसलिए मैं बार बार आपको बोल रहा हूँ कि फादर का नाम आपने मेंशन करना है यहाँ पे। जैसे नोमैड्स पॉपुलेशन है या माइग्रेंट पॉपुलेशन है या स्लम्स एरिया के कोई बच्चे हैं तो उनके पास नंबर नहीं है, आधार कार्ड नहीं है, किसी एक का आधार कार्ड लिया, नंबर लिया आपने, उनको लगाना है। जैसे देखिए मैंने नंबर डाला, ये कभी भी सर्च नहीं करेगा फ़िल्टर में, क्योंकि मैं वैक्सीनेट पे हूँ, तो मुझे सर्च करने के लिए हमेशा शेड्यूल में जाना पड़ेगा। शेड्यूल में हो अगर आप रहोगे तो आप फ़िल्टर लगा के सर्च कर सकते कर सकते हो। सारा प्रोसीजर वही है जो कोविड टाइम पे हमने काम किया है। तो जैसे मैं अप्लाई करूँगा ये बताएगा बच्चा। जैसे मैंने इसको प्रिंस को हमने कर दिया था, तो एक में जैसे इति है, इति को हम करते हैं, ये भी हमने प्री रजिस्टर की थी, ठीक है। तो इसमें जैसे मैं इसको शेड्यूल में हम करेंगे ऐड, तो मुझे ऐड करने के लिए क्लिक करना पड़ेगा यहाँ पे, तो इति हमारे शेड्यूल में आ गई। कोई ऐसा केस हो जिसमें उसके पास आधार कार्ड नहीं है, तो आपको भी नहीं पता उसका आधार कार्ड, तो आप विदाउट आधार कार्ड उसको उसकी ईयर ऑफ बर्थ कैसे ढूंढोगे, वो आप वेरीफाई नहीं कर कर सकते। तो अगर प्री रजिस्टर होगा बच्चा तो आप उसको वेरीफाई कर सकते हो। वेरीफाई कैसे कर सकते हो, यहाँ पे छोटा सा ऑप्शन राइट साइड दिख रहा है, एडिट का ऑप्शन राइट साइड में देखिए टॉप में, यहाँ पे आपको बच्चे की पाँच तीन दो हज़ार तेईस हमने ईयर ऑफ बर्थ देख देख सकते हैं। तो अब मैं दोबारा से क्लिक करूँगा सेंटर में, तो मैनुअल वेरिफिकेशन, मुझे ईयर ऑफ बर्थ पता चल गई, उसके पास नहीं होगा, फादर नेम इति का जो भी होगा तो वो उसी के फादर का नाम डालना है। जैसे मैंने लास्ट वाले में डाला था विक्रम, ओ सॉरी साहिल, इसमें जैसे इनके फादर का नाम विक्रम है तो मैं विक्रम मेंशन करूँगा। ईयर ऑफ बर्थ जैसे मैंने डाली थी 2023, ठीक है, तो 2023 डाल के मैं इसको कंफर्म करूँगा। मेंबर वेरीफाई हो चुका है, यही मेंबर था। तो इसमें बताएगा कि प्रीवियस अब ये कितनी देर का बच्चा है, फाइव मंथ का, ठीक है, पाँच मार्च की इसकी डेट ऑफ बर्थ है, तो इसको एट बर्थ डोज लगी है। तो अब मुझे इसको करंट लगानी है वैक्सीन। करंट वैक्सीन हम इसको कौन कौन सी लगाएंगे ये खुद ही बताएगा, ये किस किस वैक्सीन के लिए एलिजिबल है। अगर आपने प्रीवियस हिस्ट्री दी होगी ना तो करंटली में ना ही डेट मांगेगा, ना ही आपको किसी अदर वैक्सीन को क्लिक कर सकते हो। जो एलिजिबल है आप उसी को वैक्सीन पे क्लिक कर सकते हो एंटीजन वाइज। जैसे इसको फाइव मंथ का बच्चा है तो वो हम साढ़े तीन महीने वाली वैक्सीन ही दे सकते हैं। तो ये खुद ही बता रहा है सारा सिस्टम। जैसे हम इसको पेंटा थर्ड, ठीक है, तो ये इस तरीके से करना। और ये बच्चा भी अगर उस विलेज से नहीं है तो आप उसको टैग है टैग टू सेशन साइड करोगे। अगर आप उसकी मदर को पूछोगे आप कहाँ रहते हो, बोलेंगे इस विलेज में, इस एरिया का बच्चा है। तो अब ये एल जी डी विलेज में टिक नहीं हो रहा क्योंकि मैंने टैग टू सेशन साइड किया है। जैसे मैं हटाऊँगा तो विलेज का होगा तो विलेज को क्लिक करके हम डाल सकते हैं। तो बट अगर नहीं है तो नहीं करेंगे। तो फ़िलहाल ये इस विलेज का है तो मैंने इस पर क्लिक कर दिया, सेव एंड कंटिन्यू। तो वैक्सीनेट मेंबर, अब ये सारे प्री रजिस्टर वाले बच्चे हैं। एक बच्चा ऐसा मैं शो करना चाहता हूँ आपको, जो दो बच्चे हमने वैक्सीनेट किए, दोनों के दोनों शो कर रहे हैं। अब मुझे दोबारा अगर सर्च करना है, अगर कोई फ़िल्टर लगाने में, कोई सर्च करने में प्रॉब्लम आती है तो आपने क्या करना है, बैक करना है। टॉप से यहाँ से बैक करिए, ऑन गोइंग पे जाइए, दोबारा से मतलब अपने शेड्यूल में आइए जो ऑन गोइंग सेशन चल रहा है, तो फ़िल्टर दोबारा लगाइए। तो आराम से आप जो भी नंबर है, मैंने टेस्टिंग के लिए एक ही नंबर यूज़ किया हुआ, जो भी आपने प्री रजिस्ट्रेशन की प्री रजिस्ट्रेशन करके रखी है, जो बच्चों को आइडेंटिफाई किया है, तो उसके हिसाब से आप देखिए जो नंबर आपके पास होंगे वही डालिए। अब इसमें एक ऐसा बच्चा है कि जो जिन्होंने बच्चों को प्री रजिस्ट्रेशन तो कर दी, बट उस टाइम उन बच्चों को सिर्फ जैसे काफ़ी सारे कंपटीशन कह लो कि चल रहा था कि हर एक ब्लॉक वाइज बच्चों को या urban centre wise pre registration हो रही थी, बट रजिस्ट्रेशन तो होगी बट उसको प्रीवियस वैक्सीन नहीं दी गई। तो उस केस में आप इसको पहले प्रीवियस वैक्सीन दो। देखिए वो बताता हूँ, जैसे शिवांश है, शिवांश को मैंने बेनिफिशियरी एलोकेट किया। अब इसकी ईयर ऑफ बर्थ मुझे भूल चुकी है तो मैं देखना चाहता हूँ, 2023 है। मैं बैक वापस आता हूँ, दोबारा क्लिक करेंगे तो 2022। अब इसके फादर का नाम जैसे अरुण है तो मैंने अरुण लिख दिया। 2022 थी शायद, नहीं गलत है, ठीक है, 2023 थी। तो ये कभी भी नहीं लेगा जब तक आप डालोगे नहीं सही वाली। तो जैसे मैंने कंटिन्यू किया, उसके बाद अब देखिए यहाँ पे प्रीवियस, मैंने इस, इस, इस बच्चे, ऐसा बच्चा है जिस, जिस जो भी किसी ने अगर प्री रजिस्ट्रेशन की है, अगर उनको प्रीवियस हिस्ट्री वैक्सीनेशन नहीं दी तो आपकी ड्यू लिस्ट में ऐसे ही शो होते रहेंगे, क्योंकि टू मंथ सिक्सटीन डेज़ का बच्चा है ये। तो जिन्होंने भी अगर ऐसा कुछ काम किया हुआ है तो मेरी उनसे रिक्वेस्ट है कि उनको प्रीवियस जो वैक्सीनेशन है वो आप दे दीजिए। उसका ऑप्शन एक तो यहाँ से भी है, अगर कोई सेशन के बिना कल कल अगर जैसे वीडियो में डालूंगा, कल अगर कोई करना चाहता है तो वो भी मैं बताता हूँ कैसे होगी। बाहर से भी हो सकती है, ज़रूरी नहीं कि उसके लिए आपको सेशन चाहिए। आप टॉप में जैसे सपोज़ करो नीचे कोई सेशन नहीं है, टॉप पे सर्च करोगे, ये नंबर डालोगे किसी की भी कोई वैक्सीनेशन प्रीवियस अगर कोई रह गई है, कोई किसी ने नहीं डाली या ऐसे ही बच्चों को रजिस्टर कर लिया, तो उसके लिए आपने क्या करना है, जैसे शिवांश है, शिवांश को जैसे मैं क्लिक कर रहा हूँ, बाहर टॉप पे मैंने सर्च किया, अब यहाँ पे बता रहा है कोई वैक्सीन नहीं दी। आपने क्या करना है, रिकॉर्ड प्रीवियस वैक्सीनेशन। मैं यहाँ से भी दे सकता हूँ, मुझे सेशन की ज़रूरत नहीं है। अगर किसी ने कोई ऐसा काम करके रखा है कि सिर्फ रजिस्ट्रेशन की दिखाने के लिए कि हमने बड़ी ज़्यादा प्री रजिस्ट्रेशन कर ली है, तो वो उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि वो अपनी रजिस्ट्रेशन की प्रीवियस हिस्ट्री डालें ताकि वो बच्चा उस अगली वैक्सीनेशन के लिए ड्यू ड्यू शो हो, तो वो यहाँ से भी दे सकता है, ठीक है। जैसे वो फाइव मंथ का बच्चा था, एट बर्थ लगी तो ओ पी वी वन लगी, टू लगी, थ्री भी नहीं लेगा, ठीक है। तो साढ़े तीन महीने में या सॉरी टू मंथ का बच्चा है, ठीक है, फाइव मंथ का नहीं है, तभी वो साढ़े तीन महीने वाली नहीं ले रहा। तो ये ये मैं उनके लिए बता रहा हूँ जिन्होंने कुछ ऐसा करके रखा है, तो वो उसको विदाउट सेशन भी प्रीवियस हिस्ट्री दोबारा से दे सकते हैं। ऐसा नहीं है वो अगर किसी ने एक वैक्सीन की दे दी, जैसे मैंने बीसीजी की दे दी प्रीवियस, तो मैंने बीसीजी को क्लिक कर दिया, सेव कर लेगा। अब ऐसा नहीं कि मैं बाकी जो रह गई है मैं वो नहीं दे सकता। अगर मैं बैक भी आ जाऊँगा तो दोबारा यही ऑप्शन आएगा, तो दोबारा रिकॉर्ड में जाऊँगा, जैसे मैंने बीसीजी दे दी, ऐसे आप सारी वैक्सीन्स की दे सकते हो जो एमसीवी कार्ड के हिसाब से। नेक्स्ट जो मैं आपको बता रहा था ऑनलाइन सेशन में, हम उसमें जाएंगे, ठीक है। तो सेशन हमारा ऑन गोइंग पे चल रहा है, आप दोबारा इसमें क्लिक करेंगे। शिवांश ऑलरेडी हमारे शेड्यूल में, सॉरी मैंने उसको वेरीफाई कर दिया था। तो शिवांश को जैसे मैं क्लिक करूँगा, अब ये जैसे मैंने आपको बाहर बताया तो ये ऑटोमेटिकली प्रीवियस वैक्सीन एक लगी, लेकिन बाकी भी तो लगी है। मुझे पहले इस केस में ऑन साइट सेशन से भी कर सकता हूँ। उसको क्या करना है, मैंने प्रीवियस वैक्सीन देनी है, बर्थ जो बर्थ डोज जो भी है वो दी, ओरल पोलियो वैक्सीन वन ही दूंगा क्योंकि जो सेकंड वाली है वो मैं करंट में दूंगा, ठीक है। तो आपने इसकी डेट मेंशन करनी है, फ़िलहाल मैं बता रहा हूँ। तो I P V one two तो लगेगी नहीं क्योंकि साढ़े तीन महीने में लगेगी, तो P C V one penta one, ठीक है, सॉरी वैक्सीनेशन प्लीज़ डोज, हाँ सॉरी एक पेंडिंग रह गई थी रोटा वन की, तो इसलिए अलर्ट मैसेज दे रहा था। तो अब इस केस में क्या करना है, अगर ऐसा कोई ऑप्शन आएगा तो आपने क्या करना है, यहाँ पे छोटा सा एरो दिख रहा है, इसको क्लिक करोगे तो सबमिट का ऑप्शन आएगा। तो आप प्रीवियस वैक्सीन आपकी सबमिट होगी, अब सीधा ये करंट पे लेके आएगा आपको। तो करंट वैक्सीन में आपने वही देनी है जिसके लिए एलिजिबिलिटी दिखाएगा। ये ऑन साइट सेशन का दिखा रहा हूँ, और जिन्होंने वो जो मैंने पहले बताया प्रीवियस हिस्ट्री का, अगर ऐसा कुछ किया तो प्रीवियस हिस्ट्री अपनी अपनी मेंशन करवा दो जितने भी बच्चे हैं, ये ना हो कि कल को आपकी ड्यू लिस्ट काफ़ी ज़्यादा दिखे। तो इसमें रोटा आईपीवी तो नहीं लगेगी, हम इसको क्लिक नहीं करेंगे। पीसीवी भी नहीं लगेगी, पेंटा लगेगी, ठीक है। तो ये सेव एंड कंटिन्यू और टैग टू सेशन साइट, या आप देख लो विलेज का बच्चा या माइग्रेंट पॉपुलेशन है, आप उसको ऐसे वैक्सीनेट करोगे मेंबर। तो इस आपने बड़े अच्छे से प्री रजिस्ट्रेशन की है और किसी की अगर कुछ रह गई है तो आप इस तरीके से उसको कंप्लीट करिए। ये तो आ गया जो बच्चे प्री रजिस्टर थे, और जिनको ऑन साइट करना है तो उनके लिए नीचे प्लस का ऑप्शन है, आप देख रहे हो ऑन साइट ये टॉप में लिखा हुआ है, तो आप उस बच्चे को दोबारा से ऑन साइट रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। Pre registration on site registration registration same ही है, कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। अगर यहाँ पे देखिए मैं नाइन्टी एटी फाइव नंबर आप डालोगे, प्रेग्नेंट वुमन आई, सीधा डायरेक्ट उसको प्रेग्नेंट वुमन टैग करूँगा, नाम उसका प्रॉपर जो भी लास्ट एलएमपी होगी वो आप आपने सब सबने इस पे काम किया, तो इस पर ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है। तो आप उस पर फोकस करो जो आपने मेन काम करना है मंडे को। तो ऑल द बेस्ट सबको कि सारे बड़े अच्छे से आपने काम किया और हमारा जो ये कंपेन है, जो UWIN है, ये बड़ा अच्छा सक्सेस होगा। ये स, आप सबके एफर्ट से ये सारा आज जम्मू डिस्ट्रिक्ट मुझे लगता है कि टॉप पे ही है। तो ये आप सबका बहुत हार्ड वर्क है। Thank you so much. Session end करने का बताता हूँ, ये एंड सेशन किया, ऑप्शन आया यस, ठीक है। सेशन आप तभी एंड करना जब आपके बच्चे पूरे रजिस्टर हो जाएंगे UWIN पे और आपको दिखेगा कि आज आपने कितने बच्चों को वैक्सीनेट किया, तो उसकी रिपोर्ट आप सेंड कर सकते हो। देखिए नीचे, ठीक है, यहाँ पे फ़िल्टर लगा के हम सर्च कर सकते हैं। अभी लोडिंग चल रही है, तो ये चीज़ें हम बाद में भी कर सकते हैं, तो फ़िलहाल आप इसी पे फोकस।